Hello everyone, I welcome to all. This is Ajay and now you're watching JKSSB online tutorial. So आज के लेक्चर में हम लोग साइंस में ozone layer और इसकी depletion के बारे में पढ़ने वाले हैं। Depletion मतलब इसका डिस्ट्रक्शन कैसे हो रहा है। तो ozone layer आज पढ़ने के बाद तो मुझे नहीं लगता कि आज के बाद आप कभी ozone layer को भूल पाओगे और आपको एक भी कॉन्सेप्ट ऐसा नहीं होगा जो नहीं समझ आएगा। मैं इसको बहुत अच्छे से, जैसे हमने बाकी चैप्टर पढ़े वैसे ही इसको पढ़ेंगे, ठीक है। और बिल्कुल एग्जाम ओरिएंटेड ही कंटेंट पढ़ेंगे, ना तो हम एक्स्ट्रा पढ़ेंगे ना ही हम कम पढ़ेंगे, और मोर देन सफिशिएंट होगा आपके एग्जाम के लिए, जितने भी वन डे कॉम्पिटिटिव आप एग्जाम देते हो। तो सबसे पहले हम पढ़ लेते हैं ओजोन होता क्या है, ठीक है। चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ ओजोन से। ओजोन क्या होता है? ओजोन बेसिकली एक लेयर होती है, आप बोल सकते हो। ये सबसे पहले मैं बोलूँगा ये कहाँ पाया जाता है। ये पाया जाता है फाउंड इन फाउंड इन स्ट्रेटोस्फीयर। तो कोई बच्चा इसके अच्छे से नोट बना देना वाइट पेज पे और मेरे को सेंड कर देना, ठीक है। स्ट्रेटो स्ट्रेटोस्फीयर, तो ये बेसिकली स्ट्रेटोस्फीयर में पाया जाता है। कॉम्पिटिटिव में आने वाला सबसे पहला क्वेश्चन, ठीक है, ओजोन से, कि ozone layer कौन सी लेयर में पाया जाता है। आपको पता है ट्रोपोस्फीयर, स्ट्रेटोस्फीयर, लिथोस्फीयर, अलग अलग प्रकार की अर्थ के ऊपर लेयर बनी हुई है, अलग अलग लेयर बनी हुई है एटमॉस्फेयर में। तो ये बेसिकली स्ट्रेटोस्फीयर में पाया जाता है, ठीक है। और इसकी जो लगभग लगभग जो हाइट है, लगभग लगभग जो हाइट है वो है 20 से 22 किलोमीटर अर्थ से। आपकी अर्थ से कितनी दूर तक, 20 से 22 किलोमीटर तक इसकी हाइट है लगभग, वहाँ पे पाया जाता है स्ट्रेटोस्फीयर में। और उसके बाद ये बनते कैसे हैं, इसका जो सबसे पहले जो साइकिल था, जो हमें बताया कि ओजोन फॉर्मेशन का साइकिल कैसे बनता है, जो ओजोन फॉर्मेशन होता है, ओजोन जो बनता है वो कैसे बनता है, ठीक है, बहुत अच्छे से पढ़ेंगे हम लोग, ठीक है। मैं आपको कॉन्सेप्ट तक समझाऊंगा इसके। तो सबसे पहले मैंने बताया ओजोन जो है वो कहाँ होती है, वो स्ट्रेटोस्फीयर लेयर में पाया जाता है। ओजोन बेसिकली एक लेयर होती है जो ऑक्सीजन की बनी होती है, ये मैं आपको समझाने वाला हूँ जैसे ओजोन फॉर्मेशन कैसे होता है। तो इसका जो साइकिल बताया, साइंटिस्ट का नाम लिख लीजिए चैम्पमैन। चैम्पमैन, इसने हमें सजेस्ट करा, इसने हमें बताया, सजेस्टेड किया cycle, cyclic order of, cyclic order of ozone formation. तो इसने हमें क्या बताया कि जो ओजोन बनने का जो साइकिल होता है, जैसे आपका nitrogen cycle, oxygen cycle, carbon dioxide cycle, जितने भी साइकिल्स होते हैं कैसे कैसे बनता है, मतलब स्टार्टिंग में क्या लिया फिर क्या बनाया, उसके बाद वापस कैसे टूटा, फिर कैसे बन रहा है, एक साइकिल कैसे बन रहा है। तो ये बेसिकली बनने का तरीका क्या होता है, सबसे पहले आपके एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन होती है, ये जब सनलाइट की प्रेजेंस होती है, जैसे सनलाइट होती है तो सनलाइट होना कंपलसरी है, जैसे सनलाइट आती है ये दो अलग अलग पार्ट में टूट जाती है, ठीक है, ऑक्सीजन फ्री हो जाते हैं अलग अलग पार्ट में, जिसको बोला जाता है, इस ऑक्सीजन को बोला जाता है नेसेंट ऑक्सीजन, ठीक है। और इसी को जब इसके बाद क्या होता है, यही जो ऑक्सीजन होता है फ्री, ये फिर से ऑक्सीजन से मिल जाता है, फिर से ऑक्सीजन, क्योंकि एयर में तो ऑक्सीजन है ही है, जैसे ही सनलाइट में ये टूटता है फिर से इसका एक जो ऑक्सीजन होता है एटम्स, जो जो आपका एलिमेंट है, ये वापस ऑक्सीजन से मिल जाता है और ये बना देता है ओ थ्री। क्या बनाता है ये? O three. फिर से जब इसमें सनलाइट आती है, सनलाइट होती है, तो ये ओ थ्री वापिस O two plus O negative में टूटता है, वापिस फिर से ये ओ थ्री वाला फिर से ओजोन बनाता है। तो इस तरीके से एक साइकिल चलता रहता है, ऑक्सीजन से ही बनता है ये सारा। इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है ओ थ्री। ओजोन का फॉर्मूला क्या होता है? ओ थ्री, क्योंकि इसमें तीन एलिमेंट होते हैं आपके किसके? ऑक्सीजन के, मतलब ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल होता है, इसमें तीन होते हैं आपके। तो थोड़ी सी समझ आई कैसे बनता है। ऑक्सीजन से ही ब्रेकडाउन होता है, फिर ऑक्सीजन से ऑक्सीजन मिलके ओ थ्री फॉर्म बनाता है, और ये वैसे ही टूटता बनता है, ऐसे साइकिल चलता रहता है। और बेसिकली ये जो ओजोन है कुछ नहीं है, जैसे मान लीजिए आपकी एक अर्थ है, ठीक है, आपकी अर्थ तो एक ही है खैर, तो अर्थ के अराउंड क्या है आपकी एटमॉस्फेयर है जिसमें अलग अलग प्रकार की गैस है। तो ये बेसिकली 20 से 22 किलोमीटर ऊपर आपके तो एक लेयर बनी हुई है पूरी ऐसे, जिसने पूरी चारों साइड से आपकी अर्थ को घेरा हुआ है। ये यहाँ पे पूरी गैस इकट्ठी हो रखी है, यहाँ पे गैस इकट्ठी हो रखी है ओ थ्री। कैसे बनी वो? ऑक्सीजन से बन के। तो ये बेसिकली काम क्या करती है, ये होती है कहाँ पे? ये होती है स्ट्रेटोस्फीयर में। कहाँ होती है? स्ट्रेटोस्फीयर। जो आपके जहाज हैं वो भी यहीं पे उठते हैं स्ट्रेटोस्फीयर में, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे बादल वगैरह नहीं होते, बादल नीचे आके, इसके नीचे आके बारिश बारिश होती है इसके नीचे। तो स्ट्रेटोस्फीयर में होता है। और स्ट्रेटोस्फीयर की कितना 20 से 22 किलोमीटर के करीब करीब होता है यार से, ठीक है। और ये बेसिकली काम क्या करती है, ये काम क्या करती है, ये हमें यूवी रेज से बचाती है। जो अल्ट्रावायलेट रेज आती हैं आपकी सन से, ये हमें इससे बचाती है। जब इस पे आती है तो ये कुछ अब्जॉर्ब कर लेती है, कुछ रिफ्लेक्ट कर लेती है। जो आपका ओजोन होती है वो क्या काम करती है, वो कुछ को तो अब्जॉर्ब कर लेगी और कुछ को तो वो रिफ्लेक्ट कर देगी, कुछ को वापस रिफ्लेक्ट, कुछ को अब्जॉर्ब कर लेती है, किसको? यूवी रेज को। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है इसमें अभी तक जो याद करनी है वो क्या है कि ओजोन का फॉर्मूला क्या होता है। ओजोन का फॉर्मूला ओ थ्री होता है। ओजोन कहाँ पाई जाती है? ओजोन स्ट्रेटोस्फीयर में पाई जाती है, ठीक है। कहाँ पाई जाती है, कौन सी लेयर में अर्थ की? स्ट्रेटोस्फीयर में। उसके बाद ये कितनी दूर है? 20 से 22 किलोमीटर दूर है। ओजोन हमारे लिए क्या काम करती है? तो ये हमें अल्ट्रावायलेट रेज से बचाती है, जो सन से आने वाली, जो सन रेज में आने वाली अल्ट्रावायलेट रेज होती हैं, ठीक है। तो ये हमें क्या करती है, it protect us, it protect us from UV rays. ये अर्थ को भी यूवी रेज से बचाती हैं। आई होप यहाँ तक तो आपको क्लियर होगा। चलिए थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट बढ़ते हैं आगे। चलिए एक मैंने आपको वर्ड बताया कि यूवी रेज को क्या करती है आपकी ozone layer, ओ थ्री क्या करती है, एक तो रिफ्लेक्ट करती है, जिसको रिफ्लेक्ट करती है खैर इससे तो कोई फर्क पड़ेगा नहीं, लेकिन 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 जिसको अब्जॉर्ब करती है, जिसको अब्जॉर्ब करती है, ठीक है, अब्जॉर्ब करती है, इससे क्या फ़र्क पड़ता है? देखिए अब्जॉर्ब करने से क्या होता है, जब ये क्या करती है आपके यूवी रेज को अब्जॉर्ब कर लेती है, तो इसका यहाँ का टेम्परेचर क्या होता है, टेम्परेचर इंक्रीज हो जाता है। टेम्परेचर क्या होता है, इंक्रीज हो जाता है, क्योंकि जब इसने यूवी रेज को अपने अंदर अब्जॉर्ब कर लिया, अब रेज गर्म होंगी तो वो जैसे इसके अंदर आएंगी तो इस एरिया का टेम्परेचर, जो ओजोन के पास जो टेम्परेचर होगा, जो स्ट्रेटोस्फीयर का टेम्परेचर, यहाँ से टेम्परेचर थोड़ा बढ़ जाएगा। अगर टेम्परेचर इंक्रीज हुआ तो आपका कंडेंसेशन, कंडेंसेशन नहीं होगा। अब कंडेंसेशन क्या होता है, कंडेंसेशन क्या होता है, कंडेंसेशन होता है जब आपके, जब आपकी जो गैसेस होती हैं, जो लो टेम्परेचर की वजह से जो आपके वेपर होते हैं, जो वेपर बन के पानी बन के आया था, तो ये वाटर में कन्वर्ट हो जाते हैं, इसको बोलते हैं कंडेंसेशन होना। कंडेंसेशन का मतलब जब आपके वेपर कन्वर्ट होते हैं किसमें, वाटर ड्रॉप में, वाटर ड्रॉप में। तो अगर वेपर को वाटर ड्रॉप बनना है तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, टेम्परेचर को थोड़ा सा कम करना पड़ेगा, टेम्परेचर को थोड़ा सा कम करना पड़ेगा, ठीक है, ओ your vapour. तो अब यहाँ पे टेम्परेचर बढ़ गया, जैसे ही टेम्परेचर इंक्रीज होता है, टेम्परेचर इंक्रीज होता है तो कंडेंसेशन नहीं होगा। अगर कंडेंसेशन नहीं हुआ तो it means कि यहाँ पे कोई भी रेन फॉर्मेशन नहीं होगा, यहाँ पे रेन फॉर्मेशन नहीं होगा। थोड़ी सी बात समझ जाए क्यों नहीं होगा, क्योंकि रेन फॉर्मेशन कैसे होता है, जो आपके वेपर्स बन के पानी जो भाप बन के उड़ जाता है, भाप बन के वो वहाँ पे जाके जैसे थोड़ा टेम्परेचर कम होता है ऊपर, तो वहाँ पे वो टेम्परेचर कम होने की वजह से वापस रेन ड्रॉप्स में बन के वापस बारिश की तरह नीचे आ जाते हैं। लेकिन स्ट्रेटोस्फीयर में ऐसा नहीं होता, क्योंकि वहाँ पे क्या है, ozone layer है, और ozone layer क्या कर रही है, आपकी यूवी रेज को रिफ्लेक्ट भी कर रही है, अब्जॉर्ब कर रही है। जब वो यूवी रेज को अब्जॉर्ब करेगी तो डेफिनेटली वहाँ का टेम्परेचर इंक्रीज होगा। तो स्ट्रेटोस्फीयर में टेम्परेचर जैसे ही इंक्रीज होगा तो क्या होगा, कंडेंसेशन नहीं होगा। अगर कंडेंसेशन नहीं हुआ it means कि वेपर का पानी नहीं बनेगा, यहाँ पे कोई भी रेन फॉर्मेशन नहीं होता। तो स्ट्रेटोस्फीयर में रेन फॉर्मेशन नहीं होता, पॉइंट को याद रखना। क्यों नहीं होता, क्योंकि सर यहाँ का टेम्परेचर इंक्रीज था, ठीक है, यहाँ का टेम्परेचर इंक्रीज था। तो यही वो रीज़न होता है, That is the reason, that is the reason, that is the reason aeroplane, aeroplane use this layer. यही वो रीज़न है कि आपका जो एरोप्लेन है इस, इस लेयर को यूज़ करता है, क्योंकि इस लेयर में क्या होता है, कोई रेन फॉर्मेशन नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, यहाँ पे कोई रेन की दिक्कत ही नहीं है, तो बादलों के ऊपर जाके उठता है आपका जहाज़। ठीक है, तो आई होप ये छोटा सा कॉन्सेप्ट आपको मैं समझाने के लिए कोशिश करा और आपको समझ भी आया होगा। मैं दोबारा से एक बार इसको रिवाइज करता हूँ, मैं दोबारा से इस कॉन्सेप्ट को रिवाइज करता हूँ। मैंने बोला कि यूवी रेज के काम होते हैं, वो यूवी रेज को, सॉरी ओजोन के काम होते हैं यूवी रेज को रिफ्लेक्ट करना और उसको अब्जॉर्ब कर लेना, अर्थ तक नहीं आने देना। रिफ्लेक्ट कर दिया कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अब्जॉर्ब करने से दिक्कत क्या हुई? दिक्कत कुछ नहीं, अच्छा हुआ वहाँ पे हमारे काम आ गया। वहाँ पे टेम्परेचर बढ़ जाएगा। क्यों बढ़ा? तो लॉजिकली सोचो, यहाँ पे आपका ज़्यादा गर्मी अब्जॉर्ब करता जाएगा तो वहाँ का टेम्परेचर बढ़ेगा। टेम्परेचर बढ़ने की वजह से वहाँ पे क्या होगा, जो वेपर्स भाप बन के उड़े थे उसका कंडेंसेशन नहीं होगा, वो वाटर ड्रॉप में कन्वर्ट नहीं होंगे। तो अगर वाटर ड्रॉप्स में कन्वर्ट नहीं होंगे तो वो वहाँ पे धुएँ की तरह ही रहेगा, बारिश वहाँ पे नहीं बनती, तो वहाँ पे कोई भी रेन फॉर्मेशन नहीं बनता। यही वो रीज़न है कि आपके जहाज़ भी कहाँ उठते हैं, स्ट्रेटोस्फीयर में उठते हैं। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ लेते हैं थोड़ा सा। आगे इसका होता है कि इसका depletion क्या होता है, depletion ऑफ ozone layer, इसकी हेडिंग दे लो, depletion ऑफ ozone layer क्या होता है। तो depletion ऑफ ozone layer क्या होता है, तो इसमें आप बोल सकते हो, इसमें आप बोल सकते हो डिके ऑफ ओजोन या ओजोन गैस भी बोल सकते हो। तो ओजोन गैस का डिके होना मतलब ख़त्म होना, डिस्ट्रक्शन होना, उसी को बोलते हैं depletion. तो depletion बेसिकली कुछ नहीं है, वहाँ पे जो गैसेस ओ थ्री बन रखी हैं वहाँ से कम होना स्टार्ट हो जाती है, उसी को बोलते हैं depletion होना। ठीक है, उसको बोलते हैं depletion होना। ये पहली बार ऑब्जर्व किसने किया, इसको first time, first time observed, O B S E R V D, observed by किसने, फॉरमैन। किसने, फॉरमैन। तो मैं इसको हाईलाइट भी कर देता हूँ। फॉरमैन ने इसको पहली बार ऑब्जर्व किया कि आपका जो ओजोन का ये depletion हो रहा है, ओजोन गैसेस बीच में टूट रही हैं क्योंकि पोल्यूशन होने की वजह से ओजोन पे काफ़ी इफेक्ट आ रहा था। तो इसने फर्स्ट टाइम पे इसको ऑब्जर्व करा, पहली बार देखा इसने। तो आपको एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि इसका यूनिट क्या होता है, depletion को किस तरीके से मेजर करते हैं, क्योंकि depletion होती क्या है ये मैं आपको बता दूंगा अभी। तो इसका यूनिट ऑफ depletion क्या है, मतलब कितना depletion हुआ, कितनी गैसेस टूट गई, कितना गैसेस डिके हुआ, तो उसको बोलते हैं डॉब्सन। क्या बोलते हैं? डॉब्सन। तो ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बार पूछा हुआ है। ozone layer का जो depletion, depletion का यूनिट क्या है, depletion को किस में मेजर किया जाता है, तो आंसर होगा डॉब्सन को, डॉब्सन में। किसमें? डॉब्सन में। पहली बार ऑब्जर्व किसने किया था? पहली बार ऑब्जर्व किया था फॉरमैन ने। तो depletion ऑफ ozone layer थोड़ा सा समझ आया होगा क्या होता है, गैसेस का डिके होना, गैसेस का खत्म होना वहाँ से, जो एक लेयर बनी हुई है आपके अर्थ के ऊपर ओजोन ओ थ्री गैसेस की, यहाँ से वो जो इसकी मोटाई और मोटाई है, जो थिकनेस है वो कम हो रही है, ठीक है। क्योंकि क्यों कम हो रही है, वहाँ पे क्लोरीन गैस जो आपकी निकलती है, ये मैं आपकी आगे आने वाली क्लासेस में ये आपको मैं बहुत अच्छे से क्लियर करूंगा कि क्यों हो रहा है, क्योंकि प्रैक्टिकल मैं आपको समझाना चाहता हूं ताकि आपको थोड़े टाइम तक चीज़ें याद रहें, ठीक है। तो depletion अभी तक मैंने ये समझा दिया कि depletion का मतलब होता है कि गैसेस का कम होना, डिके होना। तो पहली बार ये फॉरमैन ने देखा और इसका यूनिट किस में मेजर किया जाता है, डॉब्सन में। ये क्वेश्चन एग्जाम में बड़ी बार आया हुआ क्वेश्चन, ठीक है। अब देखते हैं इसका depletion होने का कारण क्या होता है, इसके कॉज क्या होते हैं, कॉज ऑफ depletion, कॉज क्या होते हैं, इसके कारण क्या होते हैं, कैसे depletion हो रही है। सबसे पहला जो मेन कारण होगा वो होगा आपका क्लोरोफ्लोरो कार्बन, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ठीक है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन इसका सबसे मेन रीजन है। ये हम किस में यूज़ करते हैं, ये बेसिकली ये कूलेंट में यूज़ करते हैं, जितनी भी ठंडी करने वाली चीज़ जैसे एसी हो गया आपका, फ्रीज हो गया, ये सारे, ठीक है। और इसी का दूसरा नाम बोला जाता है क्लोरोफ्लोरो को, आल्सो कॉल्ड, आल्सो कॉल्ड फ्रीऑन। क्या बोलते हैं इसको, फ्रीऑन भी बोलते हैं। ये है आपका क्लोरोफ्लोरोकार्बन का इलेवन, क्लोरोफ्लोरोकार्बन इलेवन, इस गैस का नाम है फ्रीऑन। तो पहले आपके एसी वगैरह में फ्रीऑन की गैस यूज़ होती थी, ठीक है। तो इसके जो आप एग्जांपल बोल, बोल सकते हो कौन कौन से, जैसे एसी हो गया आपके, आपके एसी हो गए, फ्रीज हो गए, ठीक है, एसी फ्रीज हो गया आपके, फ्रीज करने वाले मटेरियल, जैसे कोल्ड स्टोर हो गया आपका, कोल्ड स्टोर जहाँ पे बर्फ़ वगैरह बनाते हैं, तो वहाँ पे ये सारी ठंडी करने के लिए यूज़ किया जाता है क्या, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। तो पहले सबसे क्या होता था, इसी का नाम फ्रीऑन होता है, और पहले ये वाली गैस भरी जाती थी आपके फ्रीज में, जो गैस निकलती है ना धुएं, धुएं वाली, वो ये होती है। ये बेसिकली कैसे इफेक्ट करती है, मैं आपको इसका कॉन्सेप्ट समझाता हूँ। देखो मैं इसको आपको कॉन्सेप्ट समझाता हूँ, ये बेसिकली कैसे इफेक्ट करती है ओजोन को, ठीक है। ये कैसे इफेक्ट करती है।
तो बेसिकली होता क्या है, जो आपकी क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स होती हैं, जब यूवी रेज प्रेजेंट होती हैं, जब यूवी रेज आती हैं, ठीक है, यूवी रेज आती हैं, तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन जब उड़ के ऊपर जाती हैं स्ट्रेटोस्फीयर में, तो यहाँ पे जैसे यूवी रेज अब्जॉर्ब की, वो वाली जो यूवी रेज है वो क्या करती हैं, इसको कन्वर्ट कर देती हैं किसमें, इसको कन्वर्ट कर देती हैं क्लोरीन गैस में, किसमें, क्लोरीन। और बोलते हैं कि ये एक क्लोरीन एटम इन जनरल बोलते हैं, जो एक क्लोरीन का एटम होता है वो कम से कम एक लाख तक ओजोन पार्टिकल्स को डिस्ट्रक्शन करता है इसकी, या डिस्ट्रॉय कर देता है इसको। मतलब एक क्लोरीन एटम, जो अकेला क्लोरीन का एक एटम कम से कम एक लाख तक के जो ओजोन जिससे बनी हुई उसके पार्टिकल्स को डिस्ट्रॉय कर देता है। तो सोचो कितनी इफेक्टिव होती है सिर्फ एक एटम ऐसा। तो हम लोग इसको पहले यूज़ करते थे, अब इसका यूज़ होना बंद हो गया, ठीक है। तो समझ आइए क्या होता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन। ये वही गैसेस होती है जो आपके कूलेंट से निकलती हैं, जैसे एसी, फ्रीज, कूलर जो भी होता है इन सबसे निकलती हैं। तो जब ये यूवी रेज के कनेक्ट में आती हैं, इसके कॉन्टैक्ट में आती हैं, तब क्या होता है, तो इसके कॉन्टैक्ट के आने के बाद ये कन्वर्ट हो जाती है किसमें, क्लोरीन में, किसमें, क्लोरीन गैस में। अब क्लोरीन गैस का काम होता है, क्लोरीन गैस सबसे मेन रीजन होता है आपका ओजोन को डिस्ट्रक्शन करना, ओजोन की डिस्ट्रॉय करना ओजोन को, ठीक है। तो आई होप यहाँ तक समझ आई होगी, क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स इसका मेन रीजन होता है। दूसरा लिख लीजिए आप लोग, दूसरा रीजन लिख लीजिए, दूसरा लिख लीजिए कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड जिसका फॉर्मूला होता है सीओ। ये वो गैस है जो आपकी बॉडी में सबसे जल्दी रिएक्ट करती है। जैसे आप धुएं में खड़े हो जाओ स्मोक में, तो आप सांस नहीं ले पाओगे। क्यों? क्योंकि ये जो गैस होती है ना, ये आपकी ब्लड में बड़ी जल्दी मिक्सचर हो जाती है, मिल जाती है। ये जल्दी जाते ब्लड में मिलेगी और आपको पता है ब्लड ही आपकी पूरी बॉडी में क्या करता है, ऑक्सीजन लेके हर चीज़ सप्लाई करता है। तो ये गैस ब्लड में बड़ी जल्दी जाके मिलेगी और जल्दी जल्दी सप्लाई होगी, जिससे आप सांस भी नहीं ले पाते हो, ठीक है। तो ये भी क्या करता है आपका, ये आल्सो कारण है इसका, also cause of ozone depletion का, ठीक है। ये भी आपका ozone depletion का काम करती है, ठीक है। या बोल सकते हो ये भी ozone depletion सब्सटेंस है। तीसरे नंबर पर लिख लीजिए जो आपकी सल्फर एंड नाइट्रोजन ऑक्साइड, ठीक है। चौथे नंबर पर लिख लीजिए एस एफ सिक्स और पांचवें नंबर पर लिख लीजिए एच सी एफ सी, इसका नाम लिख लीजिए हाइड्रो क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स, हाइड्रोक्लोरोफ्लोरो कार्बन्स, ठीक है। तो ये पांच मैंने मेन गैसेस बता दी जो आपके ozone layer को इफेक्ट पहुंचाती हैं, उसको डिस्ट्रॉय करने का काम करती हैं। तो बेसिकली याद रखना सबसे मेन है क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स। तो ये क्वेश्चन एग्जाम में हजारों बार पूछा हुआ है, कौन सी गैस है जो आपके ozone layer को सबसे ज़्यादा इफेक्ट पहुंचाती है, वो है क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स। फिर मैंने आपको ये भी बता दिया S F six, S C F C, sulphur nitrogen oxide, एक बार इसको रीड कर लेना। कार्बन मोनोऑक्साइड के बारे में बता दिया, ब्लड में सबसे ज़्यादा रिएक्ट करता है ये, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं हम लोग, इसके इफेक्ट क्या क्या पड़ेंगे हमारी बॉडी में। इफेक्ट ऑफ depletion, अगर depletion होता है तो क्या फ़र्क पड़ता है, हटने दो इसको। तो आपको पता है इससे फ़र्क तो ये पड़ेगा कि यूवी रेज को रोकने वाला कुछ भी नहीं बचेगा, आपकी अर्थ के ऊपर डायरेक्ट यूवी रेज आएंगी, और इसके आने से सबसे जो पहला कारण होगा वो होगा आपका स्किन कैंसर। क्या होगा? स्किन कैंसर हो जाएगा। जब डायरेक्टली कांटेक्ट में आती हैं तो स्किन कैंसर, और ज़्यादा ये किसको होती है, ये ज़्यादा होती है आपके जो गोरे लोग होते हैं उनको ज़्यादा होता है, जिनकी स्किन फेयर होती है, ठीक है, जिनकी स्किन फेयर होती है उनको ज़्यादा होता है। क्यों होती है स्किन फेयर? क्योंकि स्किन का फेयर होना या काला होना किस पे डिपेंड करता है, ये मेलानिन पे डिपेंड करता है। और मेलानिन क्या होता है, ये करता है protect skin from UV rays. जो लोग काले होते हैं उनको ज़्यादा इससे फ़र्क नहीं पड़ता। क्यों? क्योंकि इनके बॉडी पे जब यूवी रेज पड़ती है तो उनकी बॉडी में मेलानिन ज़्यादा होता है। जिसकी बॉडी में मेलानिन ज़्यादा होगा उसका कलर फेयर कम काला होगा, जितना कम होगा उतना गोरा होगा। और फेयर वाले में मेलानिन कम होता है, और मेलानिन कम होने की वजह से क्या होता है, ये सीधा रिएक्ट करते हैं बॉडी के साथ, और जिससे आपको स्किन कैंसर होने के चांसेस ज़्यादा हैं। तो जिसका कलर फेयर होता है उनको ज़्यादा चांसेस होते हैं, ठीक है, स्किन कैंसर होने का। आगे बढ़ते हैं, चलिए और क्या कर सकता है, दूसरे नंबर पर लिख लीजिए। ये कुछ नहीं है, टेम्परेचर इंक्रीज कर सकता है। देखो ये इकोलॉजी का पार्ट है आपका ओजोन, और ये बहुत आसान होता है कि कॉमन सेंस से हो जाते हैं क्वेश्चन, ठीक है। ये टेम्परेचर इंक्रीज करता है अर्थ के ऊपर टेम्परेचर को, क्योंकि डायरेक्ट रेज आएंगे तो टेम्परेचर इंक्रीज होगा ही होगा, और जो कारण बनता है किसका, ग्लोबल वार्मिंग का। ग्लोबल वार्मिंग मतलब जो आपके ग्लेशियर पिघलना स्टार्ट कर देते हैं, जब टेम्परेचर बढ़ेगा ऑटोमेटिकली आपका ऑटोमेटिकली क्या होगा, ग्लोबल वार्मिंग होगी। ये बोलते हैं कि ये चेंज इन जीन, ये आपके जीन्स में भी चेंज कर रहा है। जीन्स क्या होता है, जो आपको पेरेंट्स से आपको मिलता है, जिससे आपके और प्लांट्स के जीन्स अलग अलग होते हैं और आपके बच्चों में जो भी आपके बच्चे होंगे या आपके जो पेरेंट्स हैं, आप दोनों के जीन्स सेम होते हैं। क्यों? क्योंकि जीन्स से ही आपको आपकी शक्ल आपके पेरेंट्स से मिलती है। तो बोल रहे हैं कि अगर ये इफेक्ट होते हैं, इससे क्या होगा, आने वाले टाइम पे इंसान की शक्ल चेंज हो सकती है। जो स्ट्रक्चर जैसे दो आंखें हो सकता है एक आंख हो जाए, तो मतलब जीन पे डिपेंड करता है, इंसान इंसान की तरह होता है, ठीक है। उसके बाद इसकी कमी होने से और क्या हो सकता है, कॉमन सी बात है सारी, आपका जो फोटोसिंथेसिस होगा वो भी कम हो जाएगा। जो आपका फोटोसिंथेसिस होता है ये भी कम हो जाएगा, ये भी कम हो जाएगा। और क्या हो सकता है, और हो सकता है आपका इम्बैलेंस इन फूड चेन। तो फूड चेन बेसिकली आपके टॉपिक में है ये, ये मैं इसको बहुत अच्छे से करवाऊंगा। तो ये मैंने आपको छोटे-छोटे कारण बताए इससे क्या क्या हो सकता है। कॉमन सी बात है, जब ozone layer नहीं होगा तो स्किन पे यूवी रे डायरेक्ट पड़ेगी तो स्किन कैंसर होगा, ठीक है। यहाँ पे मैंने आपको ये भी वर्ड बताने की, मेलानिन का मतलब क्या होता है, आपकी बॉडी में पिगमेंट होता है जिसकी वजह से आपकी बॉडी में कलर आते हैं, ठीक है। उसके बाद टेम्परेचर इंक्रीज होगा ही होगा क्योंकि डायरेक्टली जब आ रही है तो इंक्रीज होगा। जीन में चेंजेस हो रहा है, डिक्रीज फोटोसिंथेसिस हो रहा है, इम्बैलेंस हो रहा है फूड चेन में, ठीक है। तो ये बेसिक बेसिक थोड़े से पॉइंट आप याद कर लेना। उसके बाद बढ़ते हैं आगे, जो आपके यूवी रेज हैं ये भी तीन प्रकार के होते हैं। जो आपके यूवी रेज हैं जो अर्थ पे पड़ते हैं, इंसिडेंट मतलब जिस एंगल से पड़ते हैं, जिस जो एंगल पड़ रहा है, जो रेज पड़ रही है, इसको इंसिडेंट बोलते हैं ऑन अर्थ। अर्थ के ऊपर जो पड़ रहे हैं आपके यूवी रेज, ये भी तीन प्रकार के होते हैं। एक होता है यूवी ए, एक होता है यूवी बी और एक होता है यूवी सी, ठीक है। इनके सबकी वेवलेंथ होती है। एक चीज़ आपके सिलेबस में शायद नहीं है, आपको बता देता हूँ, जिसकी वेवलेंथ ज़्यादा होगी, जिसकी वेवलेंथ ज़्यादा होगी उसकी फ्रीक्वेंसी कम होगी, जिसकी वेवलेंथ ज़्यादा होगी उसकी फ्रीक्वेंसी कम होगी। और जो आपके रेडियो वेव है उसकी वेवलेंथ बहुत ज़्यादा होती है। वेवलेंथ क्या होता है कि एक वेव में कितनी दूरी खत्म करी, ये उसकी पूरी वेवलेंथ होती है। तो वेवलेंथ फ्रीक्वेंसी का उल्टा चलती है, जितनी ज़्यादा फ्रीक्वेंसी होगी, फ्रीक्वेंसी मतलब कोई चीज़ ज़्यादा बार कंपन कर रही है एक सेकंड में, और कम बार करेगी तो वेव बड़े बड़े बनेंगे, तो फ्रीक्वेंसी वेवलेंथ के उल्टा चलती है, ठीक है। जितनी वेवलेंथ ज़्यादा होगी उतनी फ्रीक्वेंसी कम होगी, और जितनी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होगी उतना ज़्यादा इफेक्ट करेगी। तो इसका जो वेवलेंथ का रेंज होता है वो होता है 400 से 350 नैनोमीटर, 400 से 350 नैनोमीटर। और ये बेसिकली क्या करता है, ये आपका रैशेस ऑन स्किन, आपकी स्किन पे रैशेस आना स्टार्ट हो जाते हैं इसकी वजह से। फिर आपका रेंज आता है 350 से इसका होता है 280 नैनोमीटर, ये आपका वेवलेंथ का रेंज है। मतलब जैसे जैसे नीचे आ रहे हो ये डेंजरस होती जा रही है। ये क्या कारण बनता है आपका स्किन कैंसर का, अगर यूवी रेज सी आ जाती है, इसका रेज हो जाएगा 280 से 110 नैनोमीटर तक। तो ये रेज थोड़े से याद करना ही आते हैं एग्जाम में। तो ये यूवी रेज का तीसरा रेज है, ये सबसे सबसे डेंजरस होता है ये, ठीक है, ये सबसे डेंजरस होता है, इसको बोल सकते हो very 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 dangerous, ठीक है। तो ये काफ़ी डेंजरस होता है क्योंकि इसका वेवलेंथ काफ़ी कम है, इसमें एनर्जी ज़्यादा, एनर्जी ज़्यादा तो वो ज़्यादा इफेक्ट पहुंचाएगा बॉडी में। तो ये हो गया आपका यूवी रेस अगर इंसिडेंट जो अर्थ पे पड़ती है क्या क्या कारण कर सकती हैं। इससे आपको स्किन कैंसर तक हो सकता है, स्किन पे रैशेज आ सकती हैं। और सबसे डेंजरस कौन सी है, यूवीसी। तो ये याद रखना, यूवीसी सबसे ज़्यादा डेंजरस क्यों, क्योंकि इसकी वेवलेंथ सबसे कम है। जिसकी वेवलेंथ कम होगी उसकी फ्रीक्वेंसी हाई होगी, और फ्रीक्वेंसी हाई होने का मतलब ये आपकी बॉडी में इफेक्ट भी ज़्यादा पहुंचाएगा। अब मैंने आपको बताया था कि depletion का जो यूनिट होता है वो क्या होता है, किस में मेजर करते हैं, वो करते हैं डॉब्सन में। बेसिकली डॉब्सन होता क्या है, बेसिकली डॉब्सन होता क्या है, तो डॉब्सन क्या होता है, जब जीरो डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर हो तो एक एटमॉस्फेरिक प्रेशर, एक एटमॉस्फेरिक प्रेशर की वजह से zero point zero one M M जो ozone layer का फॉर्मेशन होता है। आपको बात समझ नहीं आई होगी, आप ऐसे याद रख लो, डॉब्सन का मतलब होता है थिकनेस, ऐसे बड़े याद रख लो, थिकनेस मतलब मोटाई कितनी है, जितनी मोटाई होगी उतनी डॉब्सन उतना ज़्यादा होगा। तो जो आपका एक डॉब्सन होता है वो किसके बराबर होता है, एक डॉब्सन ये बराबर होता है zero point zero one M M ozone layer. जो ozone layer की, ozone layer की जो थिकनेस होगी zero point zero one M M, उसको एक डॉब्सन, इसको एक डॉब्सन बोला गया। तो ऐसे याद रख लेना, ठीक है। तो आपका जो थिकनेस है, आपकी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, थिकनेस ऑफ ozone layer कितनी है। आपको पूछा जाए कि नॉर्मल ozone layer की थिकनेस कितनी है, तो आपका आंसर होगा 300 से 400 डॉब्सन, 300 से 400 डॉब्सन, 300 से 400 डॉब्सन, ठीक है। अगर जिसको बोलते हैं ना ओजोन होल, कभी आपने नाम सुना होगा ओजोन होल। ओजोन होल क्या होता है, if thickness, if thickness of Dobson is less than, is less than by hundred Dobson, अगर 100 डॉब्सन से लेस हो जाए तो उसको बोलते हैं क्या, ozone होल, इसको बोलते हैं ओजोन होल। ओजोन होल का मतलब होता है वहाँ की जो अर्थ के ऊपर जो गैसेस की एक लेयर बनी थी ओ थ्री, वो वहाँ से पतली हो जाती है और जैसे ही सौ डॉप्सन से नीचे आएंगी, क्योंकि तीन सौ से चार सौ चाहिए, सौ से कम पड़ गई तो इसका मतलब पतली होगी वहाँ से लेयर, उसकी डेप्थ थिकनेस कम होगी। ठीक है, तो एक पॉइंट इंपॉर्टेंट याद रख लेना, फिर मैं क्लास को ख़त्म करता हूँ। जो थिकनेस आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा सबसे ज़्यादा कहाँ होती है, सबसे ज़्यादा कहाँ होती है, तो आप याद कर लेना मोर होती है, मोर एट पोल, और लेस होती है कहाँ पे, लेस एट इक्वेटर। यहाँ पे बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट होता है एक। तो इक्वेटर क्या होता है, ये आपकी अर्थ है, बिल्कुल इक्वेटर एक ऐसी इमेजिनरी लाइन है जो अर्थ को दो हिस्सों में बराबर बांट देगी, आधा पार्ट ऊपर आधा नीचे। इस पार्ट से ये सामने वाली ये वाला इसको बोलते हैं पोल। एक होता है नॉर्थ पोल, एक होता है साउथ पोल, एक होता है नॉर्थ पोल, एक होता है साउथ पोल। तो बेसिकली आपको पूछा जाए कि मैक्सिमम फॉर्मेशन कहाँ होता है जो उनका मैक्सिमम फॉर्मेशन, तो यहाँ पे टेम्परेचर ज़्यादा होगा वहीं होगा, और टेम्परेचर कहाँ ज़्यादा होता है, यहाँ पे इक्वेटर पे। तो जो ओजोन का मैक्सिमम फॉर्मेशन होता है, मैक्सिमम फॉर्मेशन ऑफ ओजोन लिख लो, वो कहाँ होता है, इक्वेटर पे होता है। लेकिन सर अगर इक्वेटर पे होता है तो फिर यहाँ पे थिकनेस मोटी कैसे होगी पोल पे? वो क्यों होता है, क्योंकि यहाँ पे टेम्परेचर हाई होने की वजह से इसमें जेट स्ट्रीम चलती है। कौन सी स्ट्रीम चलती है, हवाएं चलती हैं, जिसको बोला जाता है जेट स्ट्रीम। इसकी वजह से ये इसको यहाँ से धकेल के ले जाती है पोल के पास, जो आपकी ओजोन बनी थी ओ थ्री यहाँ पे, तो इसलिए यहाँ पे इसकी लेयर मोटी हो जाती है, यहाँ पे एडॉप्शन ज़्यादा हो जाता है। तो आपको ऐसे याद रखना है कि पोल पे, पोल पे मैक्सिमम थिकनेस होती है और इक्वेटर पे लेस। अगर बोले कि ज़्यादा कहाँ बनती है तो आंसर होगा इक्वेटर। यहाँ से मैं तीन क्वेश्चन बताए कि मैक्सिमम थिकनेस कहाँ होती है पोल पे, मिनिमम कहाँ होती है इक्वेटर पे, बनती कहाँ है आपकी ओजोन मैक्सिमम, वो बनती है आपकी इक्वेटर के ऊपर। ठीक है, तो बाकी क्लास में कल कंटिन्यू करूंगा, इस एक बार मैं इसको रिवाइज कर देता हूँ ताकि आज की क्लास आपको बहुत अच्छे से समझ आ जाए। सबसे पहले मैं बताया ओजोन कहाँ होगी, ओजोन होगी स्ट्रेटोस्फीयर में। कहाँ होगी, स्ट्रेटोस्फीयर में। स्ट्रेटोस्फीयर कितनी दूरी पे है, ये है आपका बीस से बाईस किलोमीटर की दूरी पे। ठीक है, उसके बाद इसका फॉर्मूला क्या है, ओ थ्री। इसका फॉर्मेशन कैसे होता है, इसका फॉर्मेशन साइकिल क्या है, किसने दिया सबसे पहले, ये दिया चैपमैन ने। चैपमैन ने सबसे पहले सजेस्ट किया था आपका साइकिल। तो कैसे होता है ये, ओ टू से टूटता है ऑक्सीजन से, ऑक्सीजन से फिर ओ थ्री से मिलकर ओ थ्री गैस बनाता है। तो फॉर्मूला क्या हो गया, ओ थ्री। ये होता है स्ट्रेटोस्फीयर में। इसका काम होता है यूवी रेज को रोकना। ठीक है, ये क्या करती है, ओजोन क्या करती है, अब्जॉर्ब करती है यूवी रेज को, और यूवी रेज को ये रिफ्लेक्ट कर देती है।
और हमें ये क्या करती है, यूवी रेज से बचाती है, ये मैंने आपको बता दिया। फिर मैंने बताया कि रिफ्लेक्ट और एब्जॉर्ब से क्या, जब एब्जॉर्ब करता है तो इसका टेम्परेचर बढ़ जाता है, टेम्परेचर बढ़ेगा वहाँ पे कंडेंसेशन नहीं होगा, कंडेंसेशन नहीं होगा तो वेपर से वाटर नहीं बनेगा, इसलिए यहाँ पे क्या होता है, रेन फॉर्मेशन नहीं होता, और इसी वजह से यहाँ पे आपके जहाज़ भी उड़ते हैं, जो एरोप्लेन यहाँ पे उड़ते हैं। फिर मैंने बताया depletion क्या होता है। Depletion होता है आपका डिके होना, ओजोन का डिके होना, ख़त्म होना। तो फर्स्ट टाइम ये किसने ऑब्जर्व किया था, फॉरमैन ने। और यूनिट क्या है depletion का, डॉब्सन। और मैंने एक डॉब्सन भी बता दिया कितना होता है, zero point zero one M M, इतनी थिकनेस होगी ओजोन की, उसको बोला जाएगा डॉब्सन। इसके कारण बताया मैं, सबसे पहले बताया ओजोन का कारण होता है और depletion का क्लोरोफ्लोरोकार्बन सी एफ सी, और इसी को बोला जाता है फ्रीऑन। तो ये मैं अगली क्लास में आपको समझाऊंगा कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन के बाद उस कार्बन के बाद उसके बाद क्या ली, फिर क्या ली, क्यों लिया, ये मैं आपको नेक्स्ट क्लास में समझाऊंगा, ठीक है। फिर कॉन्सेप्ट ये है कि क्लोरोफ्लोरो से क्या होता है, जब यूवी रेज होती है उसके कॉन्टैक्ट में आती है तो यहाँ से क्लोरीन गैस निकलती है। क्लोरीन गैस क्या है, सबसे मेन रीजन होता है आपका ओजोन को डिफेक्ट करना। तो कार्बन मोनोऑक्साइड हो गया, सल्फर एंड नाइट्रोजन ऑक्साइड, फिर मैंने बताया एस एफ सिक्स और एस सी एफ सी, तो ये बताया। फिर मैंने बताया इफेक्ट क्या होंगे, इससे इफेक्ट ये होगा स्किन कैंसर हो जाएगा, टेम्परेचर इंक्रीज हो जाएगा, जीन में चेंज आएंगे, डिक्रीज फोटोसिंथेसिस होगा, इम्बैलेंस होगा फूड चेन में। तो ये मैंने आपको कुछ पॉइंट बताए। देन लास्ट में मैंने आपको इसका थोड़ा थिकनेस बता दिया कि यूवी रेज इस इतने प्रकार की होती है। और फिर मैंने आपको लास्ट में बताया ये वाला पॉइंट कि डॉब्सन किसको बोलते हो, मोटाई, मोटाई कितनी है, थिकनेस कितनी है, तो वो zero point one M M और zero point zero one M M ozone layer की अगर थिकनेस होगी उसको बोला जाएगा एक डॉब्सन, ठीक है, उसको बोला जाएगा एक। और क्वेश्चन एग्जाम में आएगा कि ओजोन होल की कंडीशन क्या होती है जब आपका डॉब्सन कितना हो, हंड्रेड डॉब्सन से नीचे हो, और तीन सौ से चार सौ उसका एवरेज होता है आपका जो थिकनेस होती है, ठीक है। और मैक्सिमम होता है पोल पे, मिनिमम होता है इक्वेटर पे, और फॉर्मेशन होता है इक्वेटर पे। और क्यों होता है पोल पे, क्योंकि जेट स्ट्रीम इसको या इस टाइप इस साइड ले जाती है ओजोन को। ozone depletion सबसे पहले क्या होता था, फर्स्ट जनरेशन में आप बोल सकते हो, सबसे फर्स्ट जनरेशन में हम लोग जो कूलेंट जितने भी हमारे प्रोडक्ट होते थे, आइटम्स होती थी जो ठंडा करने वाली, उसमें हम जो गैस यूज़ करते थे, एक तो करते थे हम क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स जिसका नाम है फ्रीऑन, जिसका नाम है फ्रीऑन, और एक थी हमारी C F B R, C F B R three जिसका नाम था हेलोन। तो आपको पूछा जाएगा सबसे पहले हम एज अ कूलेंट पर्पज़ के लिए कौन सी गैसेस यूज़ करते थे, तो उसका नाम है, एक है फ्रीऑन जिसको क्लोरोफ्लोरोकार्बन बोला जाता है, और एक है हेलोन जिसको क्लोरोफ्लोरोब्रोमिन बोला जाता है, ठीक है। तो ये सबसे पहले होता था। और ये बेसिकली क्या है आपका, या बोल सकते हो ये क्या है आपके, ये मेन Main cause of depletion. ये depletion के क्या है, ये main cause of, main cause of depletion. Depletion उनके सबसे मेन कॉज थे। इसी को बोला जाता है ऑल्सो कॉल्ड, और इसी को बोला जाता है, इसी गैसेस को बोला जाता था also called ozone depletion substances, मतलब ओजोन को depletion करने वाले सबस्टांसेस। तो मैंने बताया सबसे पहले हम लोग क्या करते थे, क्लोरोफ्लोरोकार्बन C F C L T और C F B R three, freon और हेलोन के नाम से जाना जाता है। इसको हम लोग सबसे पहले यूज़ करते थे चीज़ों को बनाने के लिए, जिसमें हमारा फ्रीज वगैरह बनाते थे, जितने भी कूलेंट वगैरह चीज़ें होती हैं ठंडा करने वाली, जैसे एसी वगैरह, उन सब में ये भरा जाता था पहले। जैसे आपकी, जैसे आपकी स्प्रे वगैरह होती हैं, जैसे आप बोल सकते हो जो कॉस्मेटिक प्रोडक्ट होते हैं, जैसे आप बोल सकते हो मेडिसिन में, तो इन सब में हम सबसे पहले कौन सी क्या यूज़ करते थे, फ्रीऑन और हेलोन। तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया भी था। ozone depletion का सबसे जो मेन कारण है वो है क्लोरीन। क्या है, क्लोरीन। जैसे सी एफ मान लीजिए सी एल टू, तो बेसिकली होता क्या है ये, बेसिकली इसका ब्रेकडाउन होता है। इसका क्या होता है, इसका ब्रेकडाउन होता है, और ब्रेकडाउन होता है आपका C F C L two में, यहाँ पे ये था प्लस क्लोरीन गैस अलग हो जाती है। और ये बोला जाता है कि एक क्लोरीन आपका ब्रेकडाउन करता है ओजोन को, आपका ब्रेकडाउन करता है ओजोन को, और कितने मॉलिक्यूल, इसका जो एक एटम्स होता है वो लगभग ओजोन के लाखों पार्टिकल्स को डिफेक्ट करता है। मैंने आपको लास्ट क्लास में ये चीज़ बताई थी, ठीक है। और सबसे पहले ये क्या हुआ था, नाइनटीन सेवेंटी में, नाइनटीन सेवेंटी में इसको फर्स्ट टाइम ऑब्जर्व किया गया था, इसको फर्स्ट टाइम ऑब्जर्व किया गया था। क्या ऑब्जर्व किया गया कि क्लोरीन गैस आपकी मेन मेजर कारण बनती है किसका, आपका depletion होने का। तो सबसे पहले पूछा जाएगा कौन सी गैसेस थी, आपका आंसर होगा फ्रीऑन और है, हेलोन। सबसे पहले हम ये वाली गैसेस यूज़ करते थे और ये काफ़ी इफेक्टिव, इफेक्टिव होती थी, मतलब काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचाती थी आपकी ozone layer को, क्योंकि यहाँ से क्लोरीन अलग होता था और क्लोरीन मेन रीज़न होता है आपका ओजोन को हटाने के लिए, ओजोन को डिस्ट्रॉय करने के लिए, ठीक है। अब हुआ क्या, बेसिकली नाइनटीन एटी फाइव में फिर जब ये ऑब्जर्व कर ली गई नाइनटीन एटी फाइव में, एक समझौता हुआ, एक संधि हुई, मतलब एक सम्मेलन हुआ, ठीक है। तो वहाँ पे क्या बोला गया, एक वियना में एक कन्वेंशन हुआ, तो वहाँ पे एक चीज़ बोली गई, इन लोगों ने बोला कि हमें ज़रूरत है, क्या है, हमें नीड है, नीड ऑफ ओजोन कंजर्वेशन, मतलब कंजर्व करने की ज़रूरत है। यहाँ पे सबसे पहले 1985 में इस पे सोच विचार स्टार्ट किए गए, ठीक है। वियना के अंदर एक कन्वेंशन हुआ जिसमें बोला गया, क्या पहली बार बोला गया कि ओजोन को कंजर्व करना है, एक तो हमारे लिए, एक हमारी आने वाली आगे जनरेशन के लिए, ठीक है। 1985 में, क्योंकि 1970 में पहली बार ऑब्जर्व किया गया कि ये जो क्लोरीन गैस है ये सबसे ज़्यादा इफेक्ट कर रही है हमारी ओजोन को, और ओजोन ना होने के ये नुकसान मैंने आपको बता दिए थे, ठीक है। तो क्या है, सबसे पहले हम यूज़ करते थे फ्रीऑन और हेलोन। फ्रीऑन हेलोन जब यूज़ करते थे 1970 में फर्स्ट टाइम ऑब्जर्व किया कि भाई इससे क्या हो रहा है, इससे तो आपका ब्रेकडाउन हो रहा है ओजोन का, क्योंकि इसमें से क्लोरीन गैस निकलती है और क्लोरीन गैस मेन क्या करती है, आपका ओजोन का depletion करती है। तो ये 97 में फर्स्ट, अ, 1970 में फर्स्ट टाइम ऑब्जर्व किया गया। सो 1985 में इसको देखते हुए एक वियना के अंदर कन्वेंशन हुआ, वियना के अंदर कन्वेंशन हुआ, एक समझौता हुआ जिसमें ये कहा गया कि हमें ज़रूरत है ओजोन को क्या करना, कंजर्व करना, बचा के रखना, सेव करना, ताकि अगली जनरेशन के लिए भी अच्छा हो। हमें अपने लिए तो सोचना ही सोचना, बस अगली जनरेशन के लिए भी सोचना है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए, इसी को ध्यान में रखते हुए क्या हुआ, 1987, 1987, 1987 एक प्रोटोकॉल आया, एक प्रोटोकॉल लाया गया जिसको बोला गया मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। मैं बताऊंगा क्वेश्चन कैसे आते हैं। 1987 में, 1987 में एक मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल लाया गया, उसमें लगभग लगभग 196 कंट्री ने साइन किया हुआ है, इस प्रोटोकॉल को फॉलो किया हुआ है। आपकी नॉलेज के लिए बता रहा हूँ खाली, ठीक है। इतनी कंट्री ने लगभग सा-, अ, साइन किया गया है। ये क्या है बेसिकली कैपिटल आपकी कनाडा की, आपकी कनाडा की कैपिटल है, ठीक है। और जो आपकी मैंने बताया था, मैं निकाल देता हूँ उसको, जो मैंने यहाँ पे बताया था वियना नाम की जो सिटी थी, ये क्या है बेसिकली, ये कैपिटल सिटी है आपकी ऑस्ट्रिया की, ये बेसिकली कैपिटल सिटी है आपकी ऑस्ट्रिया की। यहाँ पे कन्वेंशन किया गया था। यहाँ पे सबसे पहले बात उठी थी 1985 में कि हमें ओजोन को क्या करना है, कंजर्व करके रखना है, बचा के रखना है। इसी के मद्देनज़र रखते हुए 1987 में मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल लाया गया। मॉन्ट्रियल एक सिटी का नाम है जो कनाडा की क्या है, कैपिटल है, इसको भी याद रखना। वहाँ पे 180, 196 कंट्री ने, अ, साइन किया हुआ है। और इसमें क्या बोला गया, इसमें बोला गया कि freon and halon, freon and halon use will, use will be limited. पहली बार बात की गई क्योंकि नाइनटीन, 1970 में पहली बार ऑब्जर्व किया गया, 1985 में पहला कन्वेंशन किया गया, उस वहाँ पे बात की कि इसको हमें बचाना है और उसी के मद्देनजर रखते हुए 2 साल के बाद एक मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हुआ, 996 कं-, कंट्री ने साइन किया। इसमें टारगेट रखा गया कि हमें फ्रीऑन और हेलोन इन दोनों का यूज़ क्या करना है, लिमिटेड करना है, एक मतलब जितनी ज़रूरत है उतना ही करना है, ठीक है। और ये बोला गया कि टिल 2000, कि 2000 तक आते आते हम लोग 90% तक का इसका यूज़ बंद कर चुके होंगे। फ्रीऑन और हेलोन को 90% तक स्टॉप कर देना है, ये उसमें बोला गया था, ठीक है। अब यहाँ पे एक बात तो होगी कि इसका 90% यूज़ हम नहीं करेंगे। सो अगर नहीं करेंगे तो इसका अल्टरनेट क्या होगा? तो वहाँ पे जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में ये बात बोली गई कि इसका अल्टरनेट क्या होगा, इन लोगों ने बताया कि जो आपका सी एफ सी एल थी, तो अल्टरनेट खोजा जा चुका था, क्योंकि हर चीज़ का अल्टरनेट बनाया। जैसे अभी देखो पेट्रोल कम पड़ रहा है, महंगा हो रहा है, तो धीरे धीरे इलेक्ट्रॉनिक गाड़ियाँ आ रही हैं, ठीक है। जो फ्रीऑन थी और जो हेलोन थी, इन दोनों के बदले में बोला कि अब हम यूज़ करेंगे क्या, H C F C, S C F C, ठीक है। एक बार इसको करेक्शन कर लो, एस सी एफ सी, और एक हम यूज़ करेंगे एच एफ सी। पहली वाली गैसेस इफेक्ट पहुंचाती थी 80 से 90% ओजोन को, लेकिन इसका क्या था, इसका क्या था, ये कम से कम इफेक्ट जो करती है ये करती है आपकी लगभग लगभग सिर्फ 15% तक, मतलब जितना पहले इफेक्ट होता था ओजोन को। ये वाली जो गैस है इसकी फुल फॉर्म लिख लेना, इसकी फुल फॉर्म लिख लो, हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन्स, हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन्स लिख लेना। यहाँ पे स्पेस कम है इसलिए मैं नहीं लिख रहा हूँ।
C F C L three को और C F B R three जो हेलोन और फ्रीऑन बोला गया, इसका जब सब्सटीट्यूट आया, एक तो आया एच सी एफ सी, क्या हाइड्रो क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स, और दूसरा था हाइड्रोफ्लोरोकार्बन्स, एक है हाइड्रोफ्लोरोकार्बन, एच एफ सी की फुल फॉर्म लिख लो, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन्स। ये जो हाइड्रोफ्लोरोकार्बन्स है ये कितना इफेक्ट करती है, पाँच परसेंट। मतलब आप सोच सकते हो कि पहले जितना इफेक्ट होता था उसका मात्र पाँच परसेंट, मतलब मान लीजिए पहले हंड्रेड का नुकसान होता था, अब पाँच का होगा, तो काफ़ी हद तक बेटर थी, ठीक है, काफ़ी हद तक बेटर थी। अब बेसिकली ये जो एच एफ सी है ये काम कैसे करती है, ये बेसिकली क्या हुआ, इसने ये तो कर दिया कि इसने ओजोन को इफेक्ट कम कर दिया, लेकिन इनके फिर से इफेक्ट आना स्टार्ट हो गए, इनके इफेक्ट ये स्टार्ट हो गए, ये क्या करने लगे, these are global warming, global warming increase product, increase product. इनकी वजह से क्या होने लगा, ग्लोबल वार्मिंग बढ़ने लगी, ग्लोबल वार्मिंग बढ़ने लगी। ग्लोबल वार्मिंग क्या होता है, जब टेम्परेचर अर्थ का बढ़ रहा है और इससे क्या होता है, ग्लेशियर पिघलना स्टार्ट हो गए। जब ग्लेशियर मेल्ट होना स्टार्ट हो गया तो उसका पानी राइज होगा, क्योंकि सेवेंटी परसेंट अर्थ में क्या है, वाटर है। जब इसका पानी स्प्रेड होगा आगे तो क्या होगा, जगह जगह बाढ़ आएगी, तो ग्लोबल वार्मिंग का ये कारण बनता है, ठीक है। मतलब ओजोन तो आपने सेव कर ली, लेकिन इससे क्या होने लगा, धीरे धीरे ग्लोबल वार्मिंग बढ़ने लगी। तो फाइनली डिसाइड किया गया कि हम लोग एच सी एफ का सबसे ज़्यादा यूज़ करेंगे। क्यों? क्योंकि बाकी वालों के कंपैरिजन में ग्लोबल वार्मिंग ये तो इफेक्ट कर रहा है, लेकिन उसके कंपैरिजन में कम होगा, उसके कंपैरिजन में कम होगा। ये कैसे काम करता है, जैसे आपका क्लोरोफ्लोरोकार्बन करता था वैसे वैसे आपका एच एफ सी करता है, ठीक है। तो ज़्यादा यूज़ किसका होने लगा, एच एफ सी का। मैं एक बार दोबारा से बताता हूँ। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हुआ जिसमें एक सौ छियानवे कंट्रियों ने साइन किया हुआ है। उसमें टारगेट ये था कि फ्रीऑन और हेलोन का यूज़ सबसे कम करना है, और दो हज़ार तक आते आते नाइन्टी परसेंट फ्रीऑन और हेलोन को ख़त्म कर देना, सिर्फ टेन परसेंट यूज़ ही रखना है, क्योंकि लिमिटेड करने के लिए पहले बात हो गई थी। नाइनटीन एटी सेवन जब मॉन्ट्रियल हुआ उस टाइम बता दिए थे, ठीक है, उस टाइम बता दिया कि नाइन्टी परसेंट हम ख़त्म कर देंगे। फिर इसका जो एक सब्सटीट्यूट लेके आया, क्वेश्चन एग्जाम में आएगा कि ये किस में लेके आए थे, आपका फ्रीऑन और हेलोन को चेंज किया गया हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन्स और हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन्स में। तो कब हुआ ये, किसके तहत हुआ, ये हुआ था मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के तहत। किसके, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के तहत। तो बेसिकली जो आपका एच सी एफ सी था ये पंद्रह परसेंट इफेक्ट करता है और एच एफ सी है ये कितना, फाइव परसेंट इफेक्ट करता है, ठीक है। काम ये वैसा ही करता है जैसे आपके पहले वाले काम कर रहे थे। ये काफ़ी हद तक यहाँ सेफ हो गया, लेकिन ये भी क्या है, कारण है आपका किसका, ग्लोबल वार्मिंग प्रोडक्ट है, ये आपका ग्लोबल वार्मिंग बढ़ाने के मतलब नुकसान करता है उसके लिए। तो finally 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 target set हुआ 2007 में। तो क्या बोला गया वहाँ पे? बोला कि फाइनली जो भी हम लोग यूज़ करेंगे, finally decide to use of HFC, मतलब सबसे ज़्यादा किसका यूज़ होने लगा? एच एफ सी का। सबसे पहले एच सी एफ सी का, एच सी एफ सी का, फिर एच एफ सी का, क्योंकि सबसे कम इफेक्टिव थी। ग्लोबल वार्मिंग का तो ये भी है, लेकिन सबसे कम थी। तो ये क्योंकि कितना परसेंट इफेक्ट करता है, सिर्फ पाँच परसेंट इफेक्ट होता है इसका। चलिए इसके आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट 2007 में ये डिसाइड कर लिया गया कि क्या होगा, हम लोग किसका यूज़ करेंगे, एच एफ सी का, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन्स का यूज़ करेंगे, ठीक है। फिर क्या हुआ इसके बाद, इसके बाद क्या हुआ 2016 में, ठीक है, 2016 में क्या हुआ, ठीक है, रवांडा जो कि अफ्रीका कंट्री का एरिया, अफ्रीका का, ठीक है, कैपिटल है आपका। तो यहाँ पे क्या हुआ, एक कन्वेंशन फिर से हुआ, फिर से एक समझौता हुआ, सारी कंट्री ने मिलकर एक फिर से एक समझौता किया, ठीक है। रवांडा के अंदर जगह का नाम था किजाली, किजाली, ठीक है, किजाली में। इसमें क्या किया, जो आपके जो आपके मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल को थोड़ा इम्प्रूव किया गया, प्रोटोकॉल को इम्प्रूव किया। कैसे इम्प्रूव किया, ठीक है, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल को इम्प्रूव किया। यहाँ पे कैसे इम्प्रूव किया, उसने यहाँ पे बोला कि यहाँ पे भी एक्शन लेना स्टार्ट किया, किसके खिलाफ, खिलाफ मीन्स कि किसके लिए, H C, H F C के लिए, जो हाइड्रोफ्लोरोकार्बन थी, इसका यूज़ हम और भी रिड्यूस करेंगे, इसका यूज़ और भी रिड्यूस कर दिया जाएगा, इसका यूज़ और भी रिड्यूस कर दी। ये मैं आपको क्या पढ़ा रहा हूँ कि कौन कौन से एफर्ट लगाए गए कि आपका ozone depletion को बचाया जा सके। तो बेसिकली ये मैं एफर्ट बता रहा हूँ कि सबसे पहले क्या यूज़ होता था जो आपका इफेक्ट करता था ओजोन को, उसके बाद धीरे धीरे उसका रिप्लेसमेंट कैसे आती है। एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि सबसे पहले कौन सी गैस यूज़ होती थी, अब बताइए हम ये जो कूलेंट वगैरह में कौन सी गैस यूज़ करते हैं, ये क्वेश्चन आता है एग्जाम में। और आपका पेपर अच्छे लेवल का होगा, ग्रेजुएशन लेवल का, तो आपको पूछा जा सकता है कि ये कौन से प्रोटोकॉल के तहत हम लोग इसको इम्प्रूव कर रहे थे, ठीक है। सबसे पहले जो प्रोटोकॉल हुआ मैं आपको एक बार फिर से रिवाइज करवा दूंगा जैसे ये खत्म होता है, आज हम इसको ख़त्म करेंगे, ठीक है।
यहाँ पे बोला गया आपका रवांडा के अंदर, जो कि अफ्रीका की कैपिटल है, यहाँ पे कन्वेंशन हुआ, जगह का नाम है किजाली। किजाली कन्वेंशन बोला जा सकता है या रवांडा कन्वेंशन बोला जा सकता है। यहाँ पे जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल थे उसको इम्प्रूव किया गया। उसको जो कमी थी पहले था कि हम लोग ये यूज़ करेंगे, और फिर ये वहाँ पे 2016 में ये फिर से प्रोटोकॉल हुआ, यहाँ पे बोला कि इसका यूज़ हम बहुत कम कर देंगे, ठीक है, इसका यूज़ हम बहुत कम कर देंगे। पहले तो दो हज़ार वो सात के अंदर बोला कि इसका हम यूज़ करेंगे, ठीक है। इसमें ये रखा गया कि जितनी भी डेवलपिंग कंट्री हैं ये रिड्यूस करेंगी, ये रिड्यूस करेंगी 85% तक, इसका यूज़ कम कर देंगे। कब? 2019 से लेके 2036 के बीच बीच में, इतने टाइम में इसका जहाँ तो अल्टरनेट आ जाएगा तब तक ये ऐसा कर देंगे, ठीक है। जो आपकी अंडर डेवलपिंग कंट्री है, अंडर डेवलपिंग कंट्री है, इनको बोला कि ये 2028 से लेके सैंतालीस तक इसका यूज़ 80% तक कम कर देंगे, इनका यूज़ 80% तक कम कर देंगे, ठीक है। चलिए थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। अब हम बात कर लेते हैं इंडिया की। इंडिया ने इसके ऊपर स्पेशली क्या एक्शन लिया, ये तो हो रही थी दुनिया की बात, तो इंडिया ने इसका क्या काम किया, इंडिया ने इस पर कैसे किया, इंडिया ने क्या बोला, इंडिया वालों ने भी इसको रिप्लेस किया किससे, एच एफ सी, इसको रिप्लेस करा किससे, तो क्वेश्चन एग्जाम में आएगा कि प्रेजेंटली आप एज अ कूलेंट के लिए कौन सी गैस यूज़ करते हो, इसको रिप्लेस कर दिया एस एच एफ ओ से, एच एफ ओ से। इसकी फुल फॉर्म होती है hydro fluoro, hydro fluoro olefin, olefin, ठीक है, हाइड्रोफ्लोरो होलीफाइन, ओलीफाइन, तो ये इसकी फुल फॉर्म होती है। तो ये वाली गैस यूज़ करना स्टार्ट कर दी। अब इसके फ़ायदे क्या क्या हैं, देखो इसके जो बेनिफिट है वो क्या क्या है। एक तो बेनिफिट ये है कि ये अर्थ का टेम्परेचर बढ़ाता है, लेकिन कितना, 0.1 डिग्री सेल्सियस इंक्रीज करता है पर ईयर अर्थ टेम्परेचर को। ये आप अपने हिसाब से साफ साफ लिख लेना, इंक्रीज करता है, क्या करता है, इंक्रीज करता है। तो जो एच एफ सी सी ये कितना करता था, 0.5 डिग्री सेल्सियस, तो काफ़ी हद तक कम है, मतलब 500 टाइम्स कम है, ठीक है। ये इतना इंक्रीज करता था, बट ये कितना करता है, 0.01 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। दूसरी चीज़, ये क्या होता है, ये डिस्ट्रॉयड हो जाता है, destroyed in troposphere. Next page पे लिख देता हूँ मैं। ये क्या होता है, डिस्ट्रॉय हो जाता है इन ट्रोपोस्फेयर। आपको पता है अर्थ के ऊपर लेयर होती हैं अलग अलग, ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर लेयर होती हैं। तो बेसिकली ये जो एच एफ ओ है ये क्या होता है, ये आपका ट्रोपोस्फेयर जो पहली लेयर होती है वहाँ तक ही ख़त्म हो जाता है, मतलब स्ट्रेटोस्फेयर तक पहुँचता ही नहीं है। जब ये स्ट्रेटोस्फेयर तक नहीं पहुँचेगा तो ये आपकी ओजोन को इफेक्ट नहीं करेगा। और ये कैसा होता है, और ये अनसैचुरेटेड होता है। कैसा होता है ये, अनसैचुरेटेड। तो मैं सैचुरेटेड अनसैचुरेटेड फैट में आपको बता चुका हूँ, ये अनसैचुरेटेड होता है, ठीक है। और ये जो एच एफ ओ था, जो आपका एच एफ सी था, तो ये कैसा होता है, ये सैचुरेटेड था, ये सैचुरेटेड था। तो बेसिकली मैंने अभी तक आपको ओवरऑल जो मैंने पढ़ाया उसका मैं कंक्लूजन बताता हूँ जो आपको याद करना अभी तक की बातों का, ठीक है। मैं आपको पूरा पूरा कंक्लूजन बताता हूँ, देखो एक एक करके लिख लेना अभी तक की बातों का कंक्लूजन क्या निकला जो हमने पढ़ा, जो आपको याद रखना है वो क्या क्या है। देखो सबसे पहले आपको याद रखना है मॉन्ट्रियल कन्वेंशन। इसमें क्या हुआ, इसमें बात की गई कि फ्रीऑन और हेलॉन का यूज़ लेस करना है, ये बात की गई। हुआ कब ये, 1985 में। एक तो हमने ये बात पढ़ी। उसके बाद आया आपका मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। कब आया, ये आया 1987 में, अप्लाई हुआ 1989 में, 1989 में। यहाँ क्या हुआ, आपका एच एफ सी का यूज़ होना स्टार्ट हुआ, एच एफ सी का यूज़ होना स्टार्ट हुआ। उसके बाद आपका आया किगाली कन्वेंशन, किगाली कन्वेंशन ये कब हुआ, ये 2016 में हुआ। यहाँ पे क्या बोला, एच एफ ओ यूज़ करनी है as compare to H F C, ठीक है। एच एफ ओ को यूज़ करना है, बाकी बोला कि 85% एच एफ सी को भी हम बंद कर देंगे, ठीक है। तो इसमें हम क्या यूज़ किया, एच एफ ओ, ठीक है। तो ये थे हमारे तीनों इंपॉर्टेंट। आपको पूछा जाएगा कि Montreal protocol, Montreal convention, Kigali convention ये किसके रिलेटेड है, ये सारे के सारे रिलेटेड है किसके, ओजोन के, ओजोन कंजर्वेशन के रिलेटेड है सारी बातें, ठीक है, ओजोन कंजर्वेशन के रिलेटेड है। तो इंडिया ने इसका क्या इफेक्ट यूज़ किया, इंडिया ने मतलब इसका क्या क्या इफेक्ट पड़ा, इंडिया ने कैसे इसको रिड्यूस करा, तो इंडिया के एफर्ट लिख लो, एफर्ट, इंडिया के एफर्ट क्या थे, इंडिया के एफर्ट ये थे कि इंडिया ने 99 1999 तक 90 परसेंट फ्रीऑन फ्रीऑन रिड्यूस कर लिया, रिड्यूस कर लिया, ठीक है। और 2003 से लेके 2005 तक इसको पूरा ख़त्म कर दिया, मतलब ये डन कर चुके थे, इतना ये डन कर चुके थे। 2003 में इंडिया हेलोन फ्री हो चुका था, हेलोन फ्री हो गया था, ठीक है। कुछ ही एरिया में इसको यूज़ करते थे, जैसे वेपन वगैरह बनाने में, वहाँ बचा, बाकी ऑलमोस्ट इंडिया हेलोन फ्री हो गया। कब? 2003 में। तो इंडिया ने 1999, 1999 में 90% फ्रीऑन को रिड्यूस कर दिया, 2003-5 तक ये चीज़ डन कर दिया, टारगेट था डन कर दिया। 2003 तक इंडिया हेलॉन फ्री हो चुका था, और किसको छोड़ के, सिर्फ कुछ क्षेत्रों को छोड़ के, कुछ एरिया को छोड़ के जिसमें आपका वेपन वगैरह प्रोडक्शन होता था, वहाँ पे नहीं हो रहा था, ठीक है। तो ये थी आपकी बेसिक बेसिक बातें। एक बार मैं थोड़ा सा करता हूँ रिकैप, एक बार थोड़ा सा करता हूँ रिकैप, फिर हम आगे बात करेंगे। सबसे पहले मैंने आपको बताया कि सबसे पहले आपका जो कूलेंट प्रोडक्ट में क्या क्या यूज होता था, एक आपकी फ्रीऑन गैस होती थी, हेलॉन होती थी, एक फ्रीऑन एक हेलॉन। नाइनटीन नाइनटीन सेवेंटी के अंदर पहली बार ऑब्जर्व किया गया कि ये आपका ओजोन को depletion करवाने के काज बन रहे हैं। तो 1985 में, ठीक है, 1985 में एक पहला कन्वेंशन हुआ, ठीक है, वियना समझौता, वियना कन्वेंशन, ठीक है, 1985 में। हाँ, ये मैं आपको तीन जो कंक्लूजन में लिखवाया ना, ये है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, हाँ, ये जो है पहले वाला कौन सा 1985 में, इसको लिख लेना वियना कन्वेंशन, ठीक है। इसमें क्या बोला गया कि ओजोन को हम लोग कंजर्व करेंगे, और 1987 में पहला मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हुआ, यहाँ पे बोला गया 1987 वाले में कि फ्रीऑन और हेलॉन का यूज़ हम कम करेंगे। कितना कम करेंगे, 2000 तक हम लोग 90% फ्री हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद मैंने बताया मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में ही इसका जो सब्सटीट्यूट आया वो क्या आया था, वो आया था कि आपका फ्रीऑन और हेलोन की जगह जो आया था मैंने आपको लिखवा दिया था, ठीक है, हाइड्रोक्लोरो फ्लोरोकार्बन्स और हाइड्रोफ्लोरोकार्बन्स। फिर मैंने बताया उसके बाद किगाली कन्वेंशन आया। किगाली कन्वेंशन में क्या बोला गया, किगाली कन्वेंशन में बोला गया कि आपका 85% रिड्यूस कर देना आपने इसका यूज जो डेवलपिंग कंट्री है, और अंडर डेवलपिंग कंट्री है जो उसका नाइन, इस पीछे वाला का था 2019 से 2036 तक, और इसका था 2028 से लेकर 47 तक का 85% यूज़ कम कर देना। इंडिया ने एच एफ सी को रिप्लेस किया किससे, एच एफ ओ से, ठीक है। और इसका मैंने बताया क्या क्या होता है कि ये zero point one degree Celsius increase करता है टेम्परेचर। पहले वाला एच एफ सी कितना करता था, 0.5 डिग्री सेल्सियस।
और ये क्या है आपका डिस्ट्रॉय हो जाता है ट्रोपोस्फेयर में, इसलिए स्ट्रेटोस्फेयर तक पहुंचता नहीं और ये अनसैचुरेटेड है। फिर मैंने इसके कंक्लूजन में बातें बताई, मॉन्ट्रियल कन्वेंशन क्या था, प्रोटोकॉल क्या था, किगाली कन्वेंशन क्या था, और इंडिया किसका क्या क्या इम्प्लीमेंटेशन हुआ, कैसे कैसे इंडिया ने इसको कंट्रोल करा। ठीक है, तो आगे थोड़ा सा बातें ओजोन डे के ऊपर। ओजोन डे ये स्टार्ट पहली बार स्टार्ट कब हुआ मनाना इसको? स्टार्ट हुआ ये nineteen ninety four, nineteen nineteen, nineteen ninety four कब मनाया जाता है ये? एवरी सिक्सटीन सितंबर को। ठीक है, सिक्सटीन। और ये स्टार्ट किसके तहत किया गया था? ये स्टार्ट किया गया था on the basis of, on the basis of Montreal protocol, Montreal protocol इसको ही देखते हुए ये वाला प्रोग्राम स्टार्ट किया था। और दो हज़ार बीस सितंबर में जो इसकी थीम थी वो क्या थी, इस डे की थीम क्या थी? वो थी ओजोन फॉर लाइफ। क्या था वो? ओजोन फॉर लाइफ। और इक्कीस वाला भी आएगा। ठीक है, कब मनाया जाता है ये? सिक्सटीन ऑफ सितंबर को मनाया जाता है। तो ये था आपका ओजोन का टॉपिक जो मैंने इसका depletion और ओजोन को कंप्लीट करा। तो आज की क्लास मैं एक बार स्टार्टिंग से फिर से रिवाइज कर देता हूँ। ठीक है, थोड़ा सा मैं बताता हूँ, रिवाइज करने वाला खैर है नहीं आज कुछ भी। आज मैंने खाली आपको depletion पढ़ाया, उसके मतलब कंट्रोल करने के लिए क्या क्या एफर्ट लगाए गए। उसके लिए मैंने आपको सबसे पहले बताया कि कौन कौन से समझौते हुए, कैसे कैसे ऑब्जर्व करा, कौन कौन सी डेट में क्या क्या बोला गया। आपको सिर्फ ये याद रखना है कि मॉन्ट्रियल कन्वेंशन कब हुआ था, इसमें क्या बोला गया था, उसके प्रोटोकॉल क्या थे, किगाली कन्वेंशन कब हुआ, इसमें क्या बोला गया, ठीक है, और इंडिया ने कब तक फ्री हो गया। तो ये मैंने कुछ बातें बताई जो आपको इंपॉर्टेंट है, याद रखनी है। बाकी ओजोन का यही इंपॉर्टेंट है, ओजोन से जब आप क्वेश्चन करोगे समझ जाओगे क्वेश्चन कैसे आते हैं। ठीक है, बाकी ये देख लेना सबसे पहले गैस कौन सी थी, अब किसको रिप्लेस किया, लास्ट में फाइनली अब क्या कहते हैं, अब फाइनली एच एफ ओ यूज़ होती है। ठीक है, उसमें तो चलिए आई होप आज की क्लास भी समझ पाए होंगे और ओजोन वाला टॉपिक मैंने कंप्लीट कर दिया। इसके जो साथ वाला पोर्शन बचा हुआ है उसको ख़त्म करेंगे। सो मिलते हैं अगली क्लास में, ध्यान रखिए अपना, bye bye, take care and God bless you.